नमस्कार दोस्तों, आज चतिस गड़ के जस्पूर नगर से करीब 20 किलोमेटर दूरी पर हम लोग सैला गाउं आये हुए हैं, यह दादा का घर है, गाउं है, और वहां पर देख रहे हैं, यहां चार उत्रप, देखें, चार उत्रप पहाड से गिरा हुआ, बहुत ही कुशूरत वादियां है, और चार उत्रप यहां मक्का का खेत लगा हुआ है, देखें, और लोग यहां आये हैं, यहां सामने देखें, आगन बारी का किंदर है, मनेरा जीला जस्पूर, किंदर सैला होता है, तो बहुत सारा चीज यहां पर बहुत ही कुशूरत ची चीज अच्छा है देखिए इस जगह पर हम लोग आये हुए हैं। और मुझको यहां मैं पहली बार यहां आया हुआ हूँ हूँ और बहुत ही अच्छा लगा यहां का दिर्शिया देखके यह गाउं का दिर्शिया इसी घर में जो दादार आते हैं खाका सहब उनी का घर हम लोग फहुचे हुए हैं चारो तरफ बहुत बढिया है यहां पर से आम लोग चले आज यहां रुकना होगा रात भर क्योंकि सफर बहुत लंबा है और सफर लंबा होने के कारण हम लोग नहीं पहुच पाएंगे उधना दूर का रास्ता तो आज यहां खोल्ट करेंगे और खोल्ट करेंगे दिखे आज बहुं सारा चीज आया हुआ है दादा ने अरेजमेंट किये हुए हैं और देखे यह हुआ दादा का घर हुआ दादा यहां खड़े हुए हैं देखे मां यह मां देखे मां यहां बैठी हुई है इंतिजार कर रहे हैं तो यह मा है रुमा का स्वस्त भी देख रहे हैं बहुत अच्छा है इस परकार से हम लोग पहुंच गए हैं रास्ता तो हम लोग देखे हुए नहीं थे वो इधर उदर से आते हुए लेकिन देखे बहुत खुब्सूरत है यह घर है और घर के चारो तरफ देखे सबसे उन्चे जगा में हैं बहुत अच्छा यहां लग रहा है देखने में भी और चारो तरफ का नजारा भी बहुत ही अच्छा कुदूरता है भाई साहब लोग इधर खड़े हुए हैं मा खड़ी हैं मोसी खड़ी है सारे लोग है स्वागत में और कोशिस करूँगा मैं इसको देखाने के लिए आप सभी को तो देखे भाई साहब लोग यह होती है गाउं की एक नजारा होती है देखकर आपको बहुत खुश होगी यह चतिस गड़ चतिस गड़ जस्पूर नगर बोलते हैं जस्पूर नग वहीं पर हम लोग आये हुए हैं तो आपको यह देखकर अच्छा लगएगा कि गाउं को नजारा कैसे होता है चारों तरफ मैं देखाने के कूशिस कर रहा हूं यहां देखिए दूर दूर पर वहां पहाड भी दिख रही है आपको देखिए उधर नदी है नदी में बहु पहुँचे हैं तो पहले बारा यहां तो अतना नहीं अभी परिचे हुआ है तो फिर भी दादा बताएं कि यह ताची है वो मुशी है और मम्मी है इस परकार से अब लोग पहुँच गए हैं तो ठीक है आप मेरे चैनल में बने रहने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्याबाद और इस तरह से मेरे चैनल को देखते रहिए मैं गाउं का नजरा देखाने के कोशिस करूँगा बहुत सारे यहां अच्छी जगा है बहुत बहुत धन्याबाद आप से भी को अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप शेयर कीजेगा लाइक कीजेगा जरूर सब्सक्राइब करना ना भूले जैहिन जैच्छतिस गड़ गाउं के परंपरा में इस परकार गेस्ट या मेहमानों की स्वागत के लिए किया जाता है इसके विशे में मैं अगला वीडियो में आप सभी दर्सकों को देखाने की कोशिस करूँगा धन्याबाद